Good morning my dear student. आज हम एक्सरसाइज 12.2 का क्वेश्चन नंबर सी पढ़ने जा रहे हैं। Use a protractor to measure these angles. आपको ये एंगल्स गिवन है बुक में, क्वेश्चन में ही दिए गए हैं। आपको क्या करना है, इनको सिर्फ मेजर करना है किसकी हेल्प से, प्रोटेक्टर की हेल्प से। तो हम क्या करते हैं, पहले जो इसकी बेस लाइन है उसमें प्रोटेक्टर को सेट कर लेते हैं, ठीक है, ओवरलैप कर लेते हैं। उसके बाद हम देख रहे हैं कि हमारा जो ये ब्लू लाइन है वो किस डिग्री पे जा रही है। तो ये ब्लू लाइन किस पे जा रही है, 130 डिग्री पे जा रही है। तो इसको यहाँ आप देखिए, यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है कि ये 130 डिग्री पे ही सीधे जा रही है, ठीक है। यहाँ पे 130 डिग्री पे जा रही है, तो ये कितने डिग्री का कोण बन रहा है, आपका एंगल बन रहा है 130 डिग्री का एंगल बन रहा है। फिर ये नेक्स्ट आपको हमने फिर से बेस लाइन में प्रोटेक्टर को सेट किया और उसके बाद देखा कि ये हमारे कितने डिग्री पे बन रहा है। आपको दिख रहा होगा कि ये 90 डिग्री पे बन रहा है। इसका एंगल कितने डिग्री पे, 90 डिग्री पे एंगल बन रहा है। तो यहाँ पे हम 90 डिग्री लिख लेंगे, ठीक है। अब हमारा जो थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, ये आपका, यदि हम इसको देखें कि ये कौन सा एंगल है, इसमें लिख, नाम लिखने को नहीं दिया है, फिर भी हमको, मैंने आपको बताया था कि जो 90 डिग्री से ग्रेटर देन होगा वो कौन सा एंगल होगा, ऑब्ट्यूस एंगल होगा। और जो 90 डिग्री का होगा वो कौन सा होगा, राइट एंगल होगा आपका। और अब देखिए ये क्या है आपका, इसको हमने बेस लाइन पे इस प्रोटेक्टर को सेट किया तो आपका कितना आ रहा है यहाँ पे देखिए 55 डिग्री आ रहा है। ये 50 और 60 के बीच में आ रहा है, तो कितना आ रहा है, 55 डिग्री आ रहा है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे 55 डिग्री। कौन सा एंगल है ये आपका, एक्यूट एंगल है, ठीक है। अब आपको करना है डी नंबर का question, use a protractor to draw these angles in your notebook. आपको क्या करना है कि प्रोटेक्टर का यूज करके इन एंगल्स बनाने हैं, 60, 90, 45, 110। तो चलिए इनको हम बनाते हैं। तो सबसे पहले हम एक बेस लाइन बनाएंगे, ठीक है। हमने बेस लाइन बनाई। अब इसमें हम प्रोटेक्टर को क्या कर रहे हैं, सेट कर लेंगे, ओवरलैप कर लेंगे। ये लाइन पे, बेस लाइन पे हमने प्रोटेक्टर, आप दिख रहा है आपको कि ये हमने सेट कर लिया, ठीक है। अब हमको कितने डिग्री का बनाना है एंगल, 60 डिग्री का। आप देखिए जीरो से स्टार्ट है, आपको नीचे वाली लाइन पढ़नी है, zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty. तो 60 में हम डॉट कर लेते हैं ये, ठीक है। ये देखिए zero, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, तो हमने 60 पे डॉट कर लिया। अब हम क्या करेंगे कि ये जो अपना लास्ट पॉइंट है उससे इस वाली लाइन को मिला देंगे। ये हमने मिला दिया, ठीक है। ये आपका एंगल रेडी हो गया।
तो इसको नाम दे दीजिए आप, कुछ भी दे दीजिए, पी क्यू आर कितने डिग्री का आपने बनाया? सिक्सटी डिग्री का बनाया, ठीक है? अब इसी तरह हम नाइन्टी डिग्री का बनाएँगे तो सबसे पहले हम एक लाइन खींचने, जिसको हम बेस लाइन कहते हैं, ठीक है? अब इसके बाद हमको क्या करना है? नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाना है तो हम प्रोटेक्टर को सेट कर लेंगे, उसमें ओवरलैप कर लेंगे लाइन में, और अब नाइन्टी डिग्री कहाँ है? ये है। पॉइंट रखा और अब इस लाइन को हम अपने पॉइंट से मीट कर देंगे इस तरह। तो ये आपका कुछ भी नाम दीजिए इनको। ये 90 डिग्री का हमने एंगल तैयार कर लिया। अब आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, आपको क्या करना है? 45 डिग्री बनाना है तो हम सेम वही करेंगे। पहले इसकी हम बेस लाइन तैयार करेंगे, उसके बाद प्रोटेक्टर को इस लाइन में क्या करेंगे? सेट करेंगे। किया सेट। अब हमको बनाना है 45 डिग्री तो 50 और 40 के बीच के जो पॉइंट दिया है ये 45 उसमें हमने पॉइंट किया और इस लाइन को हम इससे मिला देंगे तो ये आपका कितने डिग्री का बन गया? 45 डिग्री का बन गया। अब आपको क्या बनाना है? 110 डिग्री का। तो उसी तरह करेंगे। बेस लाइन बनाई हमने। अब हम इसमें प्रोटेक्टर को ओवरलैप कर देंगे, बेस लाइन में सेट कर लेंगे। 110। अब आप देखिए कि ये तो 90 हो गया, 100 और ये 110, ये पॉइंट रखा आपने करें और फिर इस लाइन को हम ऐसे मिला देंगे तो ये आपका एक एंगल तैयार हो जाएगा। तो ये 110 डिग्री का आपका एंगल रेडी है। तो ये 12.2 एक्सरसाइज आपकी क्या हो रही है, एंड हो रही है। कल हम नई एक्सरसाइज पढ़ेंगे। आप कल टाइप्स ऑफ ट्रायंगल्स रीड करके रखेंगे, ये मेरा होमवर्क है। और एंगल बनाने की कई प्रैक्टिस करेंगे। ये जरूरी नहीं कि जो क्वेश्चन में आपको डिग्री गिवन है वही बनाना है। आप 80 डिग्री का बनाओ, 40 डिग्री का बनाओ, 50 डिग्री का बनाओ, 55 का बनाओ, 65 का बनाओ, मतलब जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी जल्दी आपसे बनेगा। I hope you understand. Thank you.